तो फिल्म की शुरुआत होती है एक मिसाइल अटैक से, जिसमें कि एक बहुत बड़ा धमाका होता है और ढेर सारे लोग मारे जाते हैं। तो ये अटैक आखिर किसने करवाया है वो हमें फिल्म में आगे जानने को मिलेगा। जिसके बाद कार में हम एबी नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि अपने हस्बैंड और बेटी की कुछ पुरानी क्लिप्स वगैरह देख रही थी। दरअसल उस अटैक में एबी ने अपने हस्बैंड और अपनी बेटी को खो दिया था और उनकी मौत के जिम्मेदार एबी खुद को मानती है, क्योंकि वो उस दिन उस मिसाइल अटैक को नहीं रोक पाई, इसलिए एबी रो भी रही थी। दरअसल एबी सीआईए की एक एनालिस्ट है और वो अपने काम को परफेक्ट तरीके से करती है। जिसके बाद घने रेगिस्तान में हम एक ऐसे सेल को देखते हैं जहां पर कि अलग-अलग देशों के ऑफिसर्स मौजूद थे और यहीं पर एबी भी अपनी पोस्टिंग करवा लेती है, क्योंकि उसे यहीं पर रहकर काम करना था। तो एबी को यहाँ पर रहकर दस महीने हो चुके थे और इसी जेल के कैदियों से एबी पूछताछ भी करती है, क्योंकि उसे उस अटैक के बारे में जानना था। और इसी जेल में हम फरहान नाम के एक कैदी को भी देख पाते हैं जिसे उस अटैक के बारे में काफी कुछ मालूम था। तो मिलर नाम का ऑफिसर फरहान से पूछताछ कर रहा था और वो उसे काफी ज्यादा टॉर्चर भी कर रहा था। लेकिन जब एबी को ये सारी बातें पता चलती है तो वो मिलर को ये सब चीजें करने से रोक देती है। जिसके बाद एबी फरहान से पूछताछ करना शुरू करती है और उसे एक आदमी की तस्वीर दिखाते हुए पूछती है कि आखिर ये कहाँ पर है, जिस पर कि फरहान उसे बताता है कि इससे मेरी मुलाकात आखिरी बार अंकारा में हुई थी। अब एबी की पूरी टीम के ऑफिसर्स के बारे में हमें बताया जाता, जिसमें कि कैप्टन जो कि काफी होशियार था और एबी के काफी क्लोज भी था। यहीं पर यूरी भी था जो कि यहीं के टेक्निकल सर्वर को संभालता था। एबी के साथ और भी कई ऑफिसर्स थे जो कि उसका साथ दिया करते थे। तो जब एबी को फरहान के द्वारा हैचेट नाम के आदमी के बारे में पता चलता है तो एबी तुरंत ही सीआईए वालों को उसकी लोकेशन दे देते हैं कि वो अंकारा में है। तो अब सीआईए को जैसे ही हैचेट के बारे में पता चलता है तो वो तुरंत ही अंकारा अपने आर्मी फोर्सेस के साथ निकल पड़ते हैं और वो उसे एक हॉस्पिटल में गिरफ्तार भी कर लेते हैं। सीआईए ने हैचेट को अरेस्ट कर तो लिया था, लेकिन हैचेट बहुत ज्यादा खतरनाक है और इस बात से सीआईए पूरी तरह से अनजान थी। अब रेगिस्तान वाले जेल में कैप्टन एबी को बताता है कि हैचेट को इसी जेल में लाया जा रहा है, तो सारे ऑफिसर्स तैयारी करने लगते हैं क्योंकि इन्हें मालूम है कि हैचेट कितना खतरनाक है। अब थोड़ी देर के बाद कुछ एजेंट्स हैचेट को इसी रेगिस्तान वाले जेल में लेकर आ जाते हैं, जहां पर कि उनकी डिमांड थी कि वो उससे 45 मिनट तक पूछताछ खुद ही करना चाहते हैं। यहीं पर टेसा नाम की एक एजेंट भी थी जो कि एबी को पहले से ही जानती थी। और जब एबी को ये बात मालूम चलती है कि सीआईए वाले ही उससे पूछताछ करना चाह रहे हैं बल्कि वो नहीं, तो वो कैप्टन पर काफी ज्यादा गुस्सा होती है क्योंकि हैचेट को पकड़वाने में सबसे ज्यादा मदद एबी ने ही की थी, इसलिए उसी को पूछताछ करना चाहिए। लेकिन वो ऑफिसर्स हैचेट को एक सेल में ले जाते हैं जहां पर वो कैप्टन से कहते हैं कि यहाँ की कोई भी चीज रिकॉर्ड नहीं होगी, इसलिए कैमरे को और वॉइस रिकॉर्डर को तुरंत ही बंद कर दिया जाता है। जिसके बाद ये लोग हैचेट से पूछताछ करना शुरू करते हैं, लेकिन हैचेट उन्हें कोई भी बात नहीं बता रहा होता है। ये सारे ऑफिसर्स बारी बारी से ट्राई करते हैं, लेकिन हैचेट अपना मुंह नहीं खोल रहा था। वो लोग उसे काफी टॉर्चर करने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन हैचेट यहाँ पर कुछ भी नहीं बोलता है। अब थोड़ी देर के बाद सेल से एबी को फायरिंग होने की आवाज सुनाई देती है, इसलिए वो तुरंत ही कैप्टन के पास आती है और तुरंत ही कैमरे को ओपन करवाती है, लेकिन उन लोगों ने उन कैमरे को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिए थे, इसलिए एबी और उसके ऑफिसर्स को कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था।
इसलिए वो दौड़ते हुए उसी सेल के पास पहुँचते हैं जहाँ पर कि वो लॉक था। तब ये लोग तोड़कर अंदर जाते हैं। अंदर जाने पर उन्हें पता चलता है कि यहाँ पर कुछ ऑफिसर्स और हैचेट मारा गया है और साथ ही उनका एक ऑफिसर भी बुरी तरह से घायल हो गया है, इसलिए उसे तुरंत ही इमरजेंसी रूम में ले जाया जाता है और उसका इलाज शुरू होता है। और यहीं पर हम नकाब पहने एक आदमी को देखते हैं जो कि कोई और नहीं बल्कि हैचेट ही होता है, जो कि मरा नहीं था, जबकि सारे ऑफिसर्स ये सोच रहे हैं कि व्हाइट टी शर्ट वाला हैचेट मारा गया है। जिसके बाद हैचेट यहाँ पर एक नाइफ को उठाता है और इमरजेंसी रूम के सारे लोगों को एक एक करके बेरहमी से मार देता है। तो एबी को कुछ गड़बड़ लगा, इसलिए वो तुरंत ही इमरजेंसी रूम में आती है और वो जब नजारा देखती है तो वो पूरी तरह से दंग रह जाती है, क्योंकि हैचेट ने यहाँ पर सभी लोगों को मार दिया था। यहीं पर कैप्टन पूरी तरह से घायल था, लेकिन ये उसकी आखिरी साँसें थी और वो तुरंत ही मारा जाता है। जिसके बाद एबी और यूरी कंट्रोल रूम में जाते हैं, जहां पर वो देखते हैं कि यहाँ की फीमेल ऑफिसर जो कि यहीं पर बैठकर पूरे सेल की निगरानी किया करती थी, हैचेट ने उसे भी मार दिया था और पूरे के पूरे कंट्रोल रूम को अस्त व्यस्त कर दिया था। साथ ही हैचेट ने यहाँ के सारे सेल को भी खोल दिया था, जिससे कि सेल में बैठे सारे कैदी आजाद हो जाते हैं और वो यहाँ पर ऑफिसर्स के ऊपर हमला भी कर देते हैं। और कंट्रोल रूम में ही एक काउंटडाउन भी चालू हो जाता है, जिससे कि हमें पता चलता है कि अलार्म बजने के कारण ये काउंटडाउन चालू हो चुका है। और एक घंटे के अंदर अगर इन लोगों ने हेडक्वार्टर में रिपोर्ट नहीं दी तो हेडक्वार्टर वाले इनकी सेल पर मिसाइल छोड़कर इसे धमाके से उड़ा देंगे। यहाँ दूसरी तरफ मिलर और उसके ऑफिसर्स उन सारे कैदियों को सेल के अंदर कर रहे थे, जिसके बाद हैचेट इस जेल की इलेक्ट्रिसिटी को भी बर्बाद कर देता है, जिससे कि पूरी तरह से लाइट बंद हो जाती है। और धीरे धीरे करके हैचेट यहाँ के ऑफिसर्स को भी चोरी छुपे मार रहा था। तो अब एबी को जब मालूम चला कि सेल खुल गए हैं तो वो यूरी और टेसा के साथ तुरंत ही मिलर के पास पहुंचती है, जो कि उन कैदियों को सेल के अंदर डाल रहा था। जिसके बाद यहाँ पर एबी फरहान से पूछताछ करना शुरू करती है, क्योंकि फरहान को मालूम था कि आखिर हैचेट यहाँ पर क्यों आया है। लेकिन यहाँ पर फरहान एबी को कुछ भी नहीं बताता है। यहाँ दूसरी तरफ यूरी उन सारे कैमरों को चेक करता है, जिसमें कि उसे चैपलिन दिखाई देता है, जो कि इस बात से पूरी तरह से अनजान था कि सेल में क्या हो रहा है, इसलिए वो पूरी तरह से आजाद घूम रहा था। जिसके बाद हम एबी और टेसा को देखते हैं, जो कि एक सर्वर रूम में पहुंचते हैं, जहां पर कि डाटा सेफ रखे हुए थे। और यहाँ पर एबी को मालूम चलता है कि किसी ने इस डाटा से छेड़छाड़ करने की कोशिश की, लेकिन वो सफल नहीं हो पाया है। लेकिन थोड़ी देर के बाद उन्हें मालूम चल जाएगा कि आखिर ये सब कुछ किसने किया है। दूसरी तरफ यूरी देखता है कि उस फीमेल ऑफिसर को दरअसल टेसा ने मारा है और ये बात एबी को भी मालूम चल चुकी थी, इसलिए यहाँ पर उन दोनों के बीच में एक घनघोर लड़ाई होती है। और लड़ाई के बीच में ही टेसा यहाँ पर एक छोटा सा बॉम्ब भी प्लांट कर देती है, जिससे कि सभी लोग अनजान थे। लेकिन आखिर में एबी टेसा को बुरी तरह से मारकर बेहोश कर देती है और उसे एक सेल में लाकर बंद कर देती है। यहाँ दूसरी तरफ हैचेट आर्मर वाले रूम में पहुंच चुका था और जब एबी भी आर्मर वाले रूम में जा रही होती है कि तभी यहाँ पर एक जोरदार ब्लास्ट होता है, जिससे कि ये सभी लोग बुरी तरह से घायल हो चुके थे। अब थोड़े आगे बढ़ने के बाद एबी और उसके ऑफिसर्स एक रूम में पहुंचते हैं, जहां पर हैचेट चैपलिन के ऊपर एक चाकू रखकर उसे अपने साथ ले जा लेता है। यहाँ दूसरी तरफ मिलर टेसा से बुरी तरह से पूछताछ कर रहा था और वो उसे टॉर्चर भी कर रहा था।
और यहाँ पर टेसा मिलर को कुछ ऐसी बातें बताती है कि मिलर का पूरी तरह से दिमाग खराब हो जाता है। और यूरी देखता है कि काउंटडाउन में सिर्फ 30 मिनट ही बचे हुए हैं, जिसके बाद यहाँ पर मिसाइल छोड़ दी जाएगी और पूरे के पूरे जेल को ब्लास्ट कर दिया जाएगा। वह हैचेट चैपलिन को एक छोटे से रूम में बंद कर देता है, जहाँ से वो तो ना चिल्ला सकता है और ना ही उसकी आवाज बाहर जा रही थी। जिसके बाद हम देखते हैं एबी को मिलर के पास। मिलर यहाँ पर फरहान को लेकर आता है और वो एबी से कहता है कि हैचेट को सिर्फ फरहान ही चाहिए है, इसलिए हम उसे ये दे देंगे। और रही बात टेसा की, तो टेसा को वो गोली मारकर उसे जान से मार देता है। लेकिन एबी को ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए वो मिलर के ऊपर गन तान देती है। लेकिन यहाँ पर मिलर की साइड वो सारे ऑफिसर्स हो जाते हैं और वो एबी को एक सेल में हथकड़ी लगाकर उसे उसी सेल में छोड़ देते हैं। और यहाँ दूसरी तरफ यूरी सेल में एबी को देखता है और समझ जाता है कि कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है। जिसके बाद मिलर फरहान को लेकर एक कमरे में पहुंचता है, जहां पर कि वो हैचेट से कहता है कि वो फरहान को उनके हवाले करना चाहते हैं, इसलिए वो उसे लेकर जाए और उन सबको छोड़ दे। लेकिन यहाँ पर हैचेट मिलर के ऊपर अटैक कर देता है और उनके बीच में एक तगड़ी फाइट होती है और आखिर में हैचेट मिलर को बुरी तरह से मार देता है। और यहाँ यूरी को जब मालूम पड़ा कि एबी एक सेल में बंद है तो वो तुरंत ही एबी के पास आता है और उसे आज़ाद करता है। और यहाँ दूसरी तरफ हैचेट फरहान से पूछता है कि क्या उसने उन लोगों को कुछ बताया, जिस पर कि फरहान उनसे कहता है कि उसने उन लोगों को कुछ भी नहीं बताया है। तब हैचेट उसे भी मार देता है। तो अब सेल में ऑफिसर्स की गिनती की जाए तो सिर्फ यूरी और एबी ही बचे थे, जो कि वॉच टावर पर पहुंचते हैं, जहां से कि वो अपने हेडक्वार्टर में कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। यहाँ दूसरी तरफ हैचेट चैपलिन को लेकर आता है और वो उसके मुंह पर पट्टी बांधकर उसे पूरी तरह से ढक देता है और लिफ्ट के द्वारा ऊपर आकर उसे लिफ्ट के दरवाजे से आगे भागने को कहता है, क्योंकि उसे मालूम है कि यूरी ऊपर स्नाइपर लेकर बैठा है। और जैसे ही चैपलिन लिफ्ट के रास्ते से भागता है तो यहाँ पर यूरी चैपलिन को मार देता है और यूरी को ऐसा लगता है कि उसने हैचेट को मार दिया है। यहाँ एबी वॉच टावर पर पहुंच चुकी थी और जब वो हेडक्वार्टर में कांटेक्ट करने की कोशिश करती है तो हेडक्वार्टर के द्वारा एबी को मालूम पड़ता है कि उन लोगों ने मिसाइल को छोड़ दिया है। और जब यूरी हैचेट की बॉडी के पास कंफर्मेशन करने के लिए जाता है तो उसे मालूम पड़ता है कि वो हैचेट नहीं बल्कि चैपलिन है, जिसके बाद उन दोनों के बीच में एक तगड़ी फाइट होती है और आखिर में हैचेट यूरी को भी बुरी तरह से मार देता है। अब आखिर में एबी और हैचेट ही बचे हुए थे, जिसमें कि एबी हैचेट को गन पॉइंट पर ले लेती है और उससे कहती है कि आखिर उसने वो मिसाइल अटैक क्यों करवाया था। यहाँ हैचेट अपना गुनाह कबूल कर लेता है और यहाँ पर एबी हैचेट की दोनों टांगों में गोलियां भी मार देती है और हैचेट एबी से कहता है कि उसके गुनाहों की फाइल तो टेसा कब की बर्बाद कर चुकी है। दरअसल टेसा ने उस सर्वर रूम में एक बॉम्ब प्लांट किया था, जिससे कि वहां धमाका होने की वजह से वो पूरा सर्वर रूम डिस्ट्रॉय हो गया था। अब एबी हैचेट को उसी सेल में छोड़कर मेन गेट से बाहर निकल जाती है और एबी के निकलते ही यहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिससे कि एबी थोड़ी घायल हो चुकी थी, लेकिन हैचेट मारा जाता है। आखिर में एबी को लेने के लिए कार आती है और इसी के साथ ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ताकि आपको इसी तरह के लेटेस्ट और फ्रेश कंटेंट मिलते रहे।